का क्वेश्चन क्या कह रहा है इसमें ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को आप पहले कि मुमताज एवं शाहजहां की पुत्री का नाम था, यानी मुमताज एवं शाहजहां की पुत्री का नाम क्या था। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा will be the right answer option number D इसका will be the right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग कब देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया है, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को। हुमायूं का भाई कौन था, यानी हुमायूं का भाई कौन था। तो आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका जो राइट जो आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number क्या हो जाएगा आपका, यानी डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये सभी हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम लोग फिर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा आप। देखिए क्या कह रहा है इसमें कि मुगल कालीन चित्रकला किसके काल में चरमत्कार पर पहुंची। तो देखिए आपके सामने चार ऑप्शन दिया है, हुमायूं, अकबर, उसके साथ अब उसके नीचे दिया हुआ है आपका जहांगीर, उसके बाद शाहजहां दिया हुआ है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा will be the right answer option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी जहांगीर के काल में हुआ था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को आप। रज्जमनामा के नाम से किस ग्रंथ का फारसी अनुवाद किया गया है। तो आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number बीस का राइट आंसर हो जाएगा, यानी कौन, महाभारत। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग कवर करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा कि गुलबदन बेगम ने किसके आग्रह पर हुमायूं नामा लिखा था। तो गुलबदन बेगम जो लिखा था यानी किसके आग्रह पर हुमायूं नामा लिखा था। तो देखिए आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका will be the right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। बादशाहनामा, आप देखिए क्वेश्चन को देखिएगा, छठा क्वेश्चन को आप ध्यान से कि क्या कह रहा है इसमें, बादशाहनामा किसने लिखा। तो चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है, इसका जो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be will be the right answer option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी अब्दुल हमीद। ठीक है, लाहौरी दिया हुआ है, अब्दुल हमीद लाहौरी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को आप, क्या कह रहा है कि यासा राजकीय नियम किसने लागू किया है। यासा राजकीय नियम किसने लागू किया। आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number बीस का राइट आंसर हो जाएगा, यानी चंगेज खां। ठीक है, चलिए हम लोग फिर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को आप, क्या कह रहा है इसमें कि हुमायूं नामा का अंग्रेजी अनुवादक किसने किया था, यानी हुमायूं नामा का जो अंग्रेजी अनुवादक जो किया था यानी किसके द्वारा किया गया था। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी हेनरी बेवरिज। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा कि क्या कह रहा है कि लाडली बेगम किसकी पुत्री थी। तो आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका जो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number क्या हो जाएगा इसका, यानी ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नूरजहां, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यानी नूरजहां। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को। फतेहपुर सिकरी को राजधानी किसने बनाया? फतेहपुर जो सिकरी को जो राजधानी यानी किस किसने बनाया? आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें जो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer आपका क्या हो जाएगा, यानी ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अकबर ने फतेहपुर को यानी राजधानी बनाया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को आप तो आपके सामने ये क्वेश्चन दिया हुआ है, क्या कह रहा है कि दरबार में अभिवाद अभिवादन का तरीका निम्न में से कौन सा था? तो आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका जो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी ये सभी था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को बारह नंबर क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिए इस क्वेश्चन को क्या कह रहा है कि अकबर ने किस सन में दीन इलाही धर्म चलाया था? तो किस धर्म में, किस मतलब इसमें चलाया गया, सन में चलाया गया था? तो आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा तो ऑप्शन नंबर यानी डी इसका will be the right answer हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को आप, क्या कह रहे दारा एवं शाहजहां के पास आगरा में रहती थी, यानी दारा एवं शाहजहां के पास आगरा में रहती थी। तो चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी जहां आरा रहती थी उसके साथ। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। देखिए चौदह नंबर क्वेश्चन को आपको स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को आप, क्या कह रहा है कि दिल्ली में चांदनी चौक का निर्माण किसने कराया, यानी दिल्ली में जो चांदनी चौक का जो निर्माण करवाया था यानी किसने कराया था। तो आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, जहां आरा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को आप, कि बाबा चंगेज खान का कौन सा वंशज था, यानी बाबा चंगेज खान का कौन सा वंशज था। तो आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी चौदहवां वंशज था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा क्या कह रहा है इसमें कि गुलबदन बेगम कौन थी। तो गुलबदन बेगम यानी कौन थी, यानी आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा will be the right answer option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि वो लेखिका थी। चलिए हम लोग फिर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। सत्रह नंबर क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को आप, क्या अकबर का संरक्षक बनकर किसने शासन किया, यानी अकबर का जो संरक्षण बनकर यानी किसने शासन किया था। इसमें चार ऑप्शन आपको दिखता है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number यानी ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी बैरम खां। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। आपके सामने फिर यहाँ दिया हुआ क्वेश्चन आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को आप, क्या अकबर के समय राजकुमारों को अधिकतम कितने यानी कितने का मानसबदार बनाया गया था। तो इसके सामने आपको चार ऑप्शन दिया हुआ गया है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा will be the right answer option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा, बाद भारत का अंतिम मुगल सम्राट कौन था। तो आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी बहादुर शाह जफर। नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा आप इस क्वेश्चन को, मुगल चित्रकला किसके समय में चरम पर मतलब चरम मोत्सकर पर थी, यानी तो चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है, इसका राइट आंसर हो जाएगा तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी जहांगीर के काल में। इसमें पहले क्वेश्चन आपको हम बताएंगे क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को आप। तुझके जहांगीर की रचना किसने की? तुझके जहांगीर की रचना किसने की? चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है, इसका राइट जो आंसर हो जाएगा will be the right answer option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। तो आप ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को आप, भारत में मुगल वंश का संस्थापक था, भारत में जो मुगल वंश का संस्थापक था तो यानी इनमें से कौन था? आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, तो इसका राइट जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी बाबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। तुझके बाबरी किसने लिखी? तो तुझके बाबरी यानी किसने लिखी है? तो चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है, ध्यान से देखिएगा इस चार ऑप्शन को आप। पहला दिया हुआ आपका बाबर, फैजी, अबुल फजल, हुमायूं। तो ये ये चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, यानी ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग कवर करते हैं। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को आप, 24 नंबर क्वेश्चन को ध्यान से देखिए आप, क्या कह रहा है इसमें से कि अकबर का वजीर था, यानी अकबर का जो वजीर था इनमें से कौन था? तो चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा will be the right answer option number यानी सी इसका राइट, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, सॉरी ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी बैरम खां। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। 25 का आप ध्यान से देखिएगा, 25 क्वेश्चन को आप ध्यान से देखिए, मुमताज एवं महल किसकी पुत्री थी? यानी मुमताज महल किसकी पुत्री थी? चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी आसिफ खान। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग ध्यान से देखते हैं। ध्यान से देखिए 26 नंबर क्वेश्चन को आप ध्यान से देखिएगा कि अकबर के समकालीन इतिहासकार कौन था? तो देखिए आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, अकबर के समकालीन इतिहासकार कौन था, चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है, इसका जो राइट आंसर जाएगा तो will be the right answer option number बीस का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, यानी बदायूनी। नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं ध्यान से। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए ध्यान से, आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा क्या कह रहा है कि अकबर निम्नलिखित में से किस पर अधिकार नहीं कर सका? तो आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी चित्तौड़ पर अधिकार नहीं कर पाया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। आलमगीर के नाम से कौन सा मुगल बादशाह जाना जाता है? यानी आलमगीर के नाम से कौन सा मुगल बादशाह जाना जाता है? तो आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी औरंगजेब। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को, आईने अकबरी किसनी रच, किसकी रचना है, यानी आईने अकबरी किसकी रचना है? आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number यानी क्या हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, यानी अबुल फजल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को आप, क्या कह रहा है इसमें कि आईने अकबरी कितने भागों में विभक्त है? तो आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number क्या हो जाएगा, यानी डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी पांच भागों में विभक्त किया गया है आईने अकबरी को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग ध्यान से देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को, क्या कह रहा है कि औरंगजेब ने अपने जीवन का अंतिम भाग बिताया, यानी औरंगजेब जब अपना अंतिम भाग जो बिताया था तो कहाँ बिताया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी दक्षिण भारत में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग देखते हैं ध्यान से।
तो देखिए आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका राइट चार ऑप्शन दिया हुआ है, क्या कह रहा है इसमें क्वेश्चन बत्तीस नंबर क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा आप। शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ स्थित है? तो आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी अजमेर में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग ध्यान से देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को आप। स्थापत्य कला का सर्वाधिक विकास किसके समय में हुआ था? तो आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका राइट जो आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number बीस का राइट आंसर हो जाएगा, यानी जहांगीर के काल में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग कवर करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को आप। क्या कह रहा है कि पानीपत का प्रथम युद्ध किस वर्ष हुआ था? पानीपत का प्रथम युद्ध किस वर्ष हुआ था? आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका राइट जो आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number बीस का राइट आंसर हो जाएगा पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में। चलिए हम लोग फिर नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखते हैं। इसमें से चार ऑप्शन आपको पहले थर्टी फाइव का क्वेश्चन को आप ध्यान से देखिएगा। दीन इलाही संबंधित है, तो दीन इलाही यानी किससे संबंधित? आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, तो उससे यानी किससे संबंधित है? वो अकबर से संबंधित है, क्योंकि अकबर ने ही पंद्रह सौ इक्यासी में इसका स्थापना किया गया था, तो इसलिए इसका संबंध यानी अकबर से ही होगा। तो इसका right answer option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर हम लोग ध्यान से देखते हैं। मुगल प्रशासन में जिले को किस नाम से जाना जाता था? यानी मुगल प्रशासन में जिले को किस नाम से जाना जाता था? तो आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी सरकार के नाम से जाने जाते थे। चलिए हम लोग फिर नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखते हैं। इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा, किस मुगल शासक को यानी शासक ने हिंदुओं पर जजिया कर हटाया? तो आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसका जो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा तो will be the right answer option number C हो जाएगा, क्योंकि जहांगीर ने ही यानी जजिया कर हटाया था हिंदू पर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग ध्यान से फिर देखते हैं। जो आपके तो गाइज यहीं तक जितना सारा यानी क्वेश्चन बना इस चैप्टर से, तो सारा चैप्टर में यानी कवर कर लिया, मतलब सारे क्वेश्चन को यानी कवर कर लिए। अगर गाइज वीडियो आपको अगर पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कर देंगे, क्योंकि आप समझ सकते होंगे कि मैं आप कितने लिए आपके लिए मेहनत करता हूँ। अगर आप इसको अच्छे से अगर आप इसमें अगर रिस्पॉन्स देते हैं तो मैं और भी अच्छे से इससे बेहतर बनाने का प्रयास करूँगा। तो गाइज मैं यहीं तक वीडियो को एंड करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।